हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है शुभ जन्मदिन के बाद शुभ राशियों में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. महज तीन मिनट में जानते हैं आप दिनांक सेम डेट का, मतलब जैसे आज 28 जुलाई है तो 28 जुलाई का LoveTip और लकी राशियां। तीन वो राशियां जिनकी किस्मत के सितारे बहुत चमकने वाले हैं और एक खास टिप, एक खास प्रयोग, एक्सपेरिमेंट जो मोहब्बत को जिंदा रखता है, ताज़ा रखता है। कौन सी वो तीन राशियां हैं जिनकी किस्मत के सितारे खूब चमकने वाले हैं? कौन सी वो राशियां हैं बताते हैं। नंबर तीन पर आज की राशि है कर्क राशि। कर्क राशि वालों को क्या-क्या काम मिलेगा आज? आज तो कुछ बहुत खास होने वाला है आपके साथ। तो प्रसन्नतापूर्वक आज के पूरे दिन को कैश करने की आवश्यकता है श्रीमान कर्क राशि वालों को। नंबर दो पर आती है वो राशि मीन राशि। वाह, तो भैया कर्क के बाद मीन आ गई, आपको क्या आज मिलेगा? देखिए पहले तीसरी भी जान लेते हैं। नंबर तीन पर है एच वन वृश्चिक राशि। कर्क, मीन, वृश्चिक, आप तीनों राशि वालों को गहराई से बिजनेस को स्ट्रांग करने की आवश्यकता है। व्यापार आपका समाप्त हो सकता है। जल्दी से जानते हैं आज का लव टिप, लेकिन जानकारी दे देते हैं। कलकत्ता, मुंबई, पुणे लगभग अपॉइंटमेंट अभी फिलहाल कम है, पोस्टपोन्ड हो सकता है। कलकत्ता तो हो ही गया है, तो आप एक बार स्टाफ से बात करके और जानकारी ले लीजिएगा। आइए फटाक से जानते हैं आज दिनांक 28 जुलाई दिन रविवार का लव टिप। एक सादे कागज पर सात बार अपनी पति या पत्नी, प्रेमी या प्रेमिका का नाम लिखना है और थोड़ा सा हल्दी का छिड़काव आम के पत्ते या दूर्वा से कर दीजिएगा। सूखी हल्दी नहीं, गीली, थोड़ा सा लिक्विड बना लीजिएगा एक चुटकी लेकर के। इसके बाद इस कागज को अपने पास पूरे दिन रहने दीजिए। दोपहर के बाद इसे किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा।
बस इतना सा उपाय करना है, लाभ ही लाभ दिखाई देगा। जानकारी एक और हम आपको देते हैं। दिनांक 28 जुलाई को आप सब राहु काल अवॉइड करिएगा। टाइम ही ऐसा है, मतलब संडे का साढ़े चार से छः, लोग अक्सर इसी में खेलने, घूमने, शॉपिंग आदि के लिए जाते हैं। तो सोच समझ करके आपको खर्चना है, सोच समझ करके आपको लेना है। बहुत आभार आप सबका लकी राशि और लकी LoveTip में मैं हूँ, अनुमति चाहेंगे। नमस्कार, जय श्री राधे।